त्रिभुज एबीसी जिसका कोण सी समकोण है कि भुजाओं सी ए और सी बी पर क्रमशः बिंदु डी और ई स्थित हैं। सिद्ध करना है ए का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस डी का स्क्वायर है। ये सिद्ध करना है आपको। चलिए देखते हैं त्रिभुज एबीसी जिसका कोण सी समकोण है, बना लेते हैं। ये आपका एबीसी त्रिभुज है, ठीक है, ये ए, ये बी और ये आपका सी। सॉरी सी समकोण है तो इसका मतलब सी ये ले लेते हैं हम, ये सी हो जाएगा और ये आपका बी हो जाएगा, ये नब्बे डिग्री हो गया। कि भुजाओं सी ए और सी बी, सी ए क्या है, सी ए पर क्रमशः बिंदु डी है तो यहाँ पर डी ले लेते हैं, और जो सी बी है उस पर ई है बिंदु, इसको ई ले लेते हैं, डी और ई, ठीक है। और उसके बाद सिद्ध करना है क्योंकि ए ई के बाद है तो ए ई को मिला लेते हैं, और जो है बी डी की बात है, बी डी तो बी डी को मिला लेते हैं क्योंकि आगे उसने कह रखा है इनके बारे में। ए बी की बात है तो ए बी तो ये है ही, और डी ई की बात है तो डी ई को भी हम मिला लेते हैं, इसको हम आपस में मिला लिया, ठीक है, ये मिला लिया। चलिए अब आपका त्रिभुज तो आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से बना है। चलिए अब हमें जो सिद्ध करना है उसके हिसाब से आप देखिए कि ए ई का वर्ग देखना है, ये नब्बे डिग्री है, ए ई का वर्ग, इसका मतलब आपको इस वाले समकोण त्रिभुज में ले लोगे तो ए ई का वर्ग निकल जाएगा, ठीक है। बी डी की बात हो रही है तो बी डी का वर्ग किससे, समकोण त्रिभुज अगर आप बी डी सी की बात करो तो बी डी का वर्ग यहां से आ जाएगा। डी की बात करें तो डी का वर्ग कहां से आ जाएगा, डी ये सी डी ई वाले त्रिभुज में ले लो, क्योंकि यहां से सारे त्रिभुज क्या हो गए, ये नब्बे डिग्री होने से कई सारे त्रिभुज समकोण बन गए। एक तो ये जैसे ए सी ई की बात करें, ठीक है, ए बी सी तो है ही, फिर ये सी डी ई भी हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से बी डी सी भी हो जाएगा समकोण त्रिभुज। बस यहीं से पाइथागोरस प्रमेय लगकर आपका क्वेश्चन सोल्व होगा, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे कि दिया है ए बी सी जिसमें सी समकोण है, त्रिभुज ए बी सी जिसमें सी जो है समकोण है, ये आपको दिया है। और साथ ही आपको बताया डी और ई बिंदु भी है इसमें, और डी व ई जो है बिंदु क्रमशः भुजा सी ए व भुजा सी ए व सी बी पर स्थित हैं, सी बी पर स्थित हैं। इतना आपको दिया है और ज्ञात कर, सिद्ध करना है, ये भी लिख दिए, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। ए ई का वर्ग प्लस बी डी का वर्ग बराबर है ए बी का वर्ग plus D sorry D E का वर्ग। हल देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले ए ई की बात हो रही है, अब हम ए ई वाला त्रिभुज ले लेंगे, समकोण त्रिभुज ए ई मतलब ए सी ई ले लेंगे। तो अब समकोण त्रिभुज ए सी ई में पाइथागोरस प्रमेय से, समकोण त्रिभुज ए सी ई में पाइथागोरस प्रमेय से लगाइए नब्बे डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, तो ए ई का वर्ग जो होगा वो बराबर होगा किसके, ए सी का वर्ग प्लस सी ई का वर्ग। क्लियर है? समीकरण एक कह दीजिए। अब ए ई का तो हो गया, आ गया वर्ग। बी डी के लिए क्या करेंगे, ये ले लेंगे बी सी डी में, तो समकोण त्रिभुज बी सी डी में पाइथागोरस प्रमेय से लगाइए, क्या होगा, नब्बे डिग्री के सामने वाले भुजा कर्ण मतलब बी डी का वर्ग जो होगा वो बराबर होगा आपका सी डी का वर्ग और प्लस बी सी का वर्ग। सी डी ये हो गई और बी सी ये हो गई आधार, ठीक है, इस तरह से हो गया। समीकरण नंबर कह दीजिए दो, ठीक है। अब ए का वर्ग प्लस बी डी का वर्ग जोड़ना ही तो है, यहाँ से इसको देखते रहिए हमेशा क्या सिद्ध करना है, इन दोनों को जोड़ना है। इसका मतलब समीकरण एक प्लस समीकरण दो से, समीकरण एक प्लस समीकरण दो से क्या होगा, ए ई का वर्ग प्लस बी डी का वर्ग बराबर होगा ए सी का वर्ग प्लस सी का वर्ग पहली में प्लस सी डी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग बराबर। अब हमारा इतना तो आ गया पार्ट, ठीक है ना, ये आपका जो बायां पक्ष है आ गया, दायां पक्ष लाना है। अब ए बी का वर्ग आना है पहले, तो आप ये देखिए ए बी का वर्ग कैसे आ सकता है, इसका मतलब इस वाले समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगनी है। अब आप ये देखिए, या तो आप अलग से लगाकर देख लीजिए, अदरवाइज आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। कैसे, ये ए सी का वर्ग है प्लस बी सी का वर्ग है, इन दोनों को इकट्ठा लिख लीजिए, प्लस सी ई का वर्ग है प्लस सी डी का वर्ग है, इन दोनों को इकट्ठा लिख लीजिए। अब ये देखिए ए सी का वर्ग प्लस सी, ए सी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग करेंगे तो क्या आ जाएगा, ए बी का वर्ग। आप यहाँ पे दिखा सकते हैं, जो है यहाँ पर दिखा लीजिए आप यहाँ पे कि समकोण त्रिभुज, अगर मैं, अ, समकोण त्रिभुज, त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से क्या लगेगी, ए बी का वर्ग बराबर होगा किसके, ए सी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग, ए सी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग। क्लियर है एक बात। तो इस ए सी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए बी का वर्ग आ जाएगा, इसी तरह से प्लस सी का वर्ग प्लस सी डी का वर्ग। अब सी ई और सी डी, इसका मतलब इस वाले त्रिभुज में भी पाइथागोरस प्रमेय लग रही, आपको अलग से लगाकर दिखा देते हैं यहाँ पे कि समकोण त्रिभुज अगर मैं डी सी ई की बात करूं मैं पाइथागोरस प्रमेय से, तो क्या होगा, नब्बे डिग्री के सामने वाले भुजा कर्ण मतलब डी का वर्ग जो है बराबर होगा डी सी का वर्ग प्लस सी ई का वर्ग। इसको आप यहाँ पे दो समीकरण एक और दो मान लीजिए, इसको तीन और चार मान लीजिए आप, तीन जो है और इसको चार। तो यहाँ पर आप जब लिखोगे तो आप लिख सकते हो यहाँ पे, इसको लिखने से पहले लिख सकते हो आप समीकरण तीन व चार से। अब तो आप लिख दोगे आराम से ए सी का वर्ग प्लस बी सी का वर्ग क्या होगा, ए बी का वर्ग और प्लस सी ई का वर्ग प्लस सी डी का वर्ग क्या होगा, डी ई का वर्ग, ठीक है, और बराबर किसके है, ए ई का वर्ग, ए ई का वर्ग प्लस बी डी का वर्ग। ये देख लीजिए आप, दिख रहा है, ए ई का वर्ग प्लस बी डी का वर्ग बराबर ए बी का वर्ग प्लस डी ई का वर्ग। यही आपको सिद्ध करना था। इति सिद्धम।